दोस्तों कल क्लू आ रहे हैं बहुत ज़्यादा कि मार्केट पॉजिटिव ओपन हो सकता है, लेकिन पॉजिटिव ओपन होने पर आप प्रॉफिट कैसे बनाओगे, आप अपने लॉस कैसे रिकवर करोगे। जैसे कि देखिएगा लास्ट मार्केट में पुट साइड में देखिएगा पैसा बना था, वैसे ही अब कॉल साइड में बनेगा अगर मार्केट अप ओपन होता है तो। तो कल अगर पैसा बनाना चाहते हैं तो आप हमारे टेलीग्राम चैनल को ज्वाइन कर सकते हैं, जिसका लिंक मैंने डिस्क्रिप्शन में दे रखा है। अपडेट बहुत अच्छी आ रही है दो जगह से, और ये दोनों जगह देखिएगा बहुत इंपॉर्टेंट है। एक ईसीबी, इन्होंने भी रेट हाइक करा है, एक फेडरल रिजर्व, इन्होंने रेट हाइक करा है। तो इससे देखिएगा रिलेटेड अपडेट जो आ रही है वो आई है जब हमारा मार्केट फ्राइडे को क्लोज हो गया था साढ़े तीन बजे के बाद। अब यहाँ पे इन्वेस्टर देखिएगा काफी बिग बेट कर रहे हैं, ग्रेट डाइवर्जेंस जो है फेड और ईसीबी को लेकर। डाइवर्जेंस क्या है यहाँ पे फेड का देखिएगा जो अभी रेट हाइक हुआ था वहां से मार्केट ये एक्सपेक्ट कर रहा है कि ये पर्टिकुलर जो लास्ट वीक रेट हाइक हुआ है, तो यहाँ पे जो इन्वेस्टर सोच रहा है कि यूएस यहाँ पे सेटल हो चुका है। यूएस में देखिएगा लगातार 10 रेट हाइक हो चुके हैं और फेड ने अपनी रेट हाइक को फिनिश कर दिया है, टाइटनिंग ऑफ साइकिल को फिनिश कर दिया है, और जुलाई से उनका शिफ्ट जो होगा वो ज़्यादा देखिएगा curbing high inflation to soothing देखिएगा स्लोइंग इकॉनमी, इस तरीके से होगा। यहाँ पे वो होल्ड करके रख सकते हैं, वो अलग बात है, लेकिन अब यहाँ से मार्केट ये मान रहा है, यहाँ से इन्वेस्टर ये प्रोबेबिलिटी लेके जा रहा है कि यहाँ पे अब रेट हाइक नहीं होने वाला है। तो ये पॉजिटिव अपडेट है, क्योंकि आपको फ्राइडे को ये कवर अप नहीं हुई है, क्योंकि फ्राइडे को हमारा मार्केट शाम को क्लोज था। सेकंड देखिएगा ईसीबी ने रात को क्या किया था, रेट हाइक किया था। ईसीबी ने देखिएगा रेट हाइक अभी चार महीनों से शुरू करा है। ईसीबी देखिएगा लिफ्ट करके बताया जा रहा है कि इस कॉज को एटलीस्ट वन तक ले जाएगा, वो भी इस पर्टिकुलर ईयर के एंड तक। तो जैसे ही ईसीबी यहाँ पे पॉज करेगा तो यहां से मार्केट इस साल के दिसंबर में लाइफ टाइम हाई को अचीव करेगा, यानी कि दिसंबर में यानी नेक्स्ट हाफ में हमारा मार्केट लाइफ टाइम हाई को अचीव करेगा, जब दोनों बड़े सेंट्रल बैंक क्या करेंगे, रेट हाइक को रोक देंगे। अब इसका बेनिफिट क्या देखने को मिला? इसका बेनिफिट ये है कि आपको पता है जब एक्चुअल में लास्ट में देखिएगा 2008 से 9 के बीच में जब एक्चुअल में अनाउंसमेंट हुआ था कि रिसेशन आ गया है, तब मार्केट ने भागना शुरू करा था, ना कि गिरना। तो देखिएगा जब भी इकॉनमी आपको ये बताने की कोशिश करे, जब भी आप ऑफिशियल आपको बताने की कोशिश करे कि अब हम रिसेशन में आ गए हैं, तो यानी कि तब ये बात है कि तब रिकवरी का टाइम है, क्योंकि आप पहले से ही रिसेशन में थे लेकिन आप बता नहीं रहे थे, अब धीरे धीरे देखिएगा जब रिसेशन आ जाएगा तो सेंट्रल बैंक क्या करेंगे, आगे चल के अपने रेट कट करना शुरू करेंगे, उस इकोनॉमी को फिर से स्ट्रॉन्ग करने की कोशिश करेंगे, जिससे कैपिटल मार्केट खुश होता है। ऐसा इतिहास में कई बार हुआ है कि जब अनाउंसमेंट होगा कभी स्लो डाउन है या फिर रिसेशन है, स्लोइंग इकोनॉमी है, तो समझ लीजिएगा तब मार्केट भागने वाला है, ना कि गिरने वाला है। ये बहुत ही स्ट्रॉन्ग सिग्नल होता है, 2008 की मंदी से आप ये जान सकते हैं। तो अब इसके बेसिस पे जब देखिएगा ईसीबी ने और ये चीजें हुई, तो उसके बेसिस पे फ्राइडे शाम को क्या हुआ, फ्राइडे शाम को देखिएगा डो जोन्स में आपको तेजी देखने को मिली है 550 पॉइंट की, जो कि आपको पता है जस्ट अपोजिट है इंडियन stock market के। इंडियन stock market में भी डोमेस्टिक एलिमेंट के वजह से मार्केट गिरा था, वरना ग्लोबल वे में कोई भी बैड न्यूज नहीं आई थी। फिर अगर आप देखेंगे तो IT sector जो बहुत सालों से परफॉर्म नहीं कर रहा था, बहुत देखिएगा दिनों से महीनों से परफॉर्म नहीं कर रहा था, वो सेकेंड वेटेज रखता है निफ्टी 50 में, तो सेकेंड वेटेज रखता है। तो मान लीजिए बैंकिंग सुस्त भी रही कल, तो आपको पता है कि IT कल परफॉर्म करेगा, क्योंकि आपका जो टेक सेगमेंट है उसमें आपको देखिएगा बहुत तेजी देखने को मिली है, कम से कम ढाई परसेंट की तेजी देखने को मिली है अमेरिका में, तो उसका कुछ ना कुछ इंपैक्ट तो आएगा ही। तो टीसीएस, इन्फोसिस, एचसीएल टेक के परफॉर्म कल करेंगे, और जैसे ही परफॉर्म करेंगे तो IT देखिएगा कल एक मेजर पार्ट देखिएगा देगा, निफ्टी को उठाने में। फिर आगे बात करेंगे तो यहाँ पे आप जितने भी इंडेक्सेस देखेंगे तो यहाँ पे आपको तेजी देखने को मिली है। ये तो हो गई अमेरिका की बात। अब मैं बात करता हूं अदर इंडेक्स, यानी कि अमेरिका में भाग रहा था तो ऐसा तो है नहीं कि पूरे एशियन मार्केट में भी भाग रहा होगा, नहीं, आप बिल्कुल गलत हैं। यहाँ पे सारे एशियन मार्केट देखिएगा, पूरे के पूरे जितने भी एशियन मार्केट हैं उनमें तेजी देखने को मिली है, दो दो एक एक डेढ़ डेढ़ परसेंट की। तो आप समझ सकते हैं क्योंकि इंडिया का stock market शाम को बंद होता है, इसलिए हमारे मार्केट पे ये इंपैक्ट देखने को नहीं मिला है, जिसके कारण देखिएगा आप देख सकते हैं stock market कल गैप अप खुल सकता है। अब मैं आपको सिंगापुर का दिखा देता हूं, ये देखिएगा एक परसेंट, फिर चाइना का दिखा देता हूं, डैक्स दिखा देता हूं, फिर देखिएगा एफ टी एस ई दिखा देता हूं, यूरोप का मार्केट दिखा देता हूं। जितने भी stock market हैं आप देख सकते हैं, जितने भी stock market हैं इनमें अप ट्रेंड देखने को मिला है लास्ट फ्राइडे की नाइट को। तो ये इंपैक्ट हमारे stock market में अभी तक नहीं आया है, जिसके बेसिस पे ये माना जा रहा है कि कल हमारा बाजार भी गैप अप खुलेगा। एक और इंडिकेशन देता हूं, यहां पे देखिएगा निफ्टी फ्यूचर क्लोज हुआ है अट्ठारह एक सौ छियासी के पास और हमारा निफ्टी क्लोज हुआ है अट्ठारह जीरो पैंसठ के आसपास, जो कि एक सपोर्ट है। तो दोनों में गैप है कम से कम 100 पॉइंट का। तो इसके बेसिस पे भी माना जा रहा है कि कल मार्केट गैप अप खुल सकता है। तो कल के लेवल बहुत ही सिंपल होंगे, अट्ठारह एक सौ चालीस का देखिएगा रेजिस्टेंस होगा, अगर ये ब्रेकआउट होता है तो ही आपको आगे का व्यू बनाना है।
अदरवाइज मार्केट सुस्त है। और अगर आप देखेंगे यहाँ पे सपोर्ट बहुत ही इंपॉर्टेंट है सत्रह नौ सौ साठ का। ये सपोर्ट मैं इसलिए ले रहा हूँ क्योंकि अगर यहाँ पे क्लोजिंग देखने को मिल जाती है, मान लीजिए शॉर्ट कवरिंग हुई, आपने ट्रेड कर लिया, फिर उसके बाद मार्केट बंद कर दिया और उसके बाद सत्रह नौ सौ साठ पे अगर क्लोजिंग हो जाती है तो ये बहुत ही कॉशियस एलिमेंट होगा। फिर निफ्टी बैंक की बात करेंगे। निफ्टी बैंक में देखिएगा बहुत ही इंपॉर्टेंट लेवल है, देखिएगा सत्रह नौ सौ चालीस, बयालीस नौ सौ चालीस रेजिस्टेंस, अगर ये ब्रेकआउट होता है तो आपको अच्छा मूव देखने को मिलेगा। नीचे की तरफ देखिएगा बयालीस चार सौ चालीस एक रेड अलर्ट है, इसके नीचे अगर क्लोजिंग होती है तो आपके बयालीस हजार के द्वार खुल जाएंगे। तो फोकस करिएगा। वीडियो अगर अच्छा लगा है तो लाइक शेयर सब्सक्राइब करना ना भूलिएगा। Thank you so much.